नमस्कार, आप देख रहे हैं EK News24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। एनडीए में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan को ज्यादा तवज्जो दिया जा रहा है। वहीं आपको बता दूं कि उनके चाचा पशुपति Paras को एनडीए में कम तवज्जो दिया जा रहा है। वहीं हम के संरक्षक jitan ram manjhi ने ये सब कुछ साफ कर दिया है कि chirag paswan को ज्यादा तवज्जो क्यों दिया जा रहा है और वहीं उनके चाचा पशुपति Paras को कम तवज्जो क्यों दिया जा रहा है। बाकी सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद हम संरक्षक jitan ram manjhi अपने आवास पर मीडिया से कई मुद्दों पर बातचीत किए। इस दौरान चाचा पशुपति और भतीजे Chirag के विवाद पर उन्होंने कहा कि पशुपति Paras पर प्रेशर बनाने का काम कर रहे हैं और ऐसे में उनके साथ चार एमपी थे जिसमें कुछ इधर-उधर भी हो गए हैं। उन्हें समझाया गया कि chirag paswan युवा हैं और उनके फॉलोअर्स ज्यादा हैं। ऐसी परिस्थिति में एनडीए के शीर्ष नेताओं ने निर्णय लिया कि जो भी सीट है वह Chirag को मिलेगी। आपके व्यक्तित्व और प्रतिष्ठा के लायक आपको भी सीट मिलेगी, लेकिन इसके बाद भी वह नहीं मान रहे हैं। jitan ram manjhi ने आगे कहा कि कभी आरजेडी में जाएंगे तो कभी कहते हैं हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे, कभी कहते हैं एनडीए के ईमानदार सिपाही हैं। यह दोनों बात कैसे हो सकती है? ईमानदार सिपाही अगर खुद को मानते हैं तो एनडीए के निर्णय को मानना चाहिए। एनडीए में सीट बंटवारे के सवाल पर jitan ram manjhi ने कहा कि यह कोई नई बात नहीं है, बहुत सी पार्टियां हैं, हम तो 1980 से चुनाव लड़ रहे हैं। बहुत बार ऐसा हुआ है कि चुनाव की घोषणा के बाद से दो से पांच दिनों तक यानी नामांकन के समय तक सीट फाइनल होती है। यह क्षेत्रीय पार्टी का मामला नहीं है, यह पूरे हिंदुस्तान का मामला है। अंतर्राष्ट्रीय पार्टी के रूप में BJP है। अब सभी शीर्ष नेताओं को दिल्ली बुलाया गया है और वहीं बैठक होगी। शायद एनडीए में सीटों की घोषणा हो जाएगी और इस पर BJP प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरी जानकारी देगी। वहीं राहुल गांधी की यात्रा पर हम नेता ने कहा कि लोकसभा चुनाव को लेकर बहुत सारे नेता यात्रा करते हैं, इसका चुनाव पर क्या असर पड़ेगा, यह जल्दबाजी होगी, फायदा या नुकसान होगा, इसके लिए भारत की जनता राजनीतिक दृष्टिकोण हो चुकी है। जनता जो सामने देखती है वह अंदर में नहीं होती है। ईवीएम में अपनी इच्छा को बताते हैं। वहीं अभी 2024 में किसी से कंपटीशन नहीं है, हो सकता है 2029 तक पीएम का दावा कर सकते हैं, ऐसी लोकप्रियता है। तो जैसा कि हम के संरक्षक jitan ram manjhi का साफ तौर पर कहना है कि पशुपति Paras अपने आप को ईमानदार कहते हैं, लेकिन वह किसी भी तरीके से बिल्कुल भी ईमानदार नहीं है। वो एनडीए में होते हुए भी गठबंधन में जाने की बात करते हैं और कहते हैं कि हाजीपुर से ही चुनाव लड़ूंगा।
बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Eknews24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।